Good morning everyone, जैसे हर सुबह healthy breakfast करना आपके लिए बहुत important है, यह पूरे दिन की energy देता है, उसे तरह हर सुबह एक simple positive thought से अपनी दिन की शुरुआत करना, पूरे दिन आपकी mental health अच्छे mood में, अच्छे zone में रहेगी, this is like soul food, soul breakfast, so देखते हैं आज के breakfast में क्या है? आज के message को एक sign समझे या फिर एक reminder, लेकिन message यह है कि हमेशा कुछ रहना चाहिए, हमारे गुरु कहते हैं हर हाल में खुशी, वैसे भी negative feel करने में कितनी मेहनत लगती है, गंटों तक रो, फिर आखे सूच जाएंगी, फिर जुखाम जैसे लगने लगेगा, फिर सर में जिन्दगी में दर्द, उफ दर्द, तो क्यों इस दर्द को महसूस करना है, बुरा हम सभी के साथ होता है, हमें ऐसा लगता है कि मेरी जिन्दगी में जितना हो रहा है, उतना सामने वाले के लाइफ में तो नहीं हो रहा, कोई मुझे नहीं समझ सकता ऐसा हमें लगता है, लेकिन आपको पता है जब हम किसी की दुख सुनने बैठेंगे ना ऐसे ऐसे दुख होंगे ना लोगों के कि उनके सामने हमारी प्रॉब्लम समय बहुत छोटी लगने लगेंगी ऐसा लगेगा कि बस मेरी तो इतनी सी प्रॉब्लम है और मैं इस से बाहर नहीं निकल सकती और इनसान इस सिचुएशन से गुजर कर जी रहा है हस रहा है लाइफ एक रिवर की तरह फ्लो होती रहनी चाहिए कुछ बुरा होने पर जो थम जाए तो जिन्दगी भी थम जाएगी जीते जी मरने वाली सिचुएशन हो जाएगी और वैसा हमें नहीं करना है जब हम डरते है ना लाइफ में किसी भी चीज से कि मैं ये चीज करूंगी तो मैं सक्सेस्फुल रहूंगी क्या क्या मैं इस एक्जाम में पास हो जाओंगी क्या मैं वो बन जाओंगी क्या ये परसन कभी मुझे मिलेगा कहीं ये परसन मुझे छोड़ कर तो नहीं जाएगा ऐसे जितने भ करो कूद जाओ जो आपका दिल कर रहा है वही करो यहां पे हम जीने के लिए आए है हमारा जो रियल स्वभाव है ना वही प्यार और हैपिनेस वाला है जैसे पैदा होते समय हम नाखून सर के बाल यह सारी चीजों के साथ आते हैं आइलाश तो वैसे ही हमारे मन में प्यार औ वो attachment, वो प्यार उसे सिखाना नहीं पड़ता, क्यों? क्योंकि naturally soul का स्वभाव ही यह होता है, अब जैसे जैसे हम जिन्दगी को experience करते हैं, अलग-अलग तरीके के emotions हमारे मन में जगा ले लेते हैं, जैसे गुसा, डर, फेल होना, या बहुत सारी चीजे, पर हमारा goal क्या है, life का purpose क्या है, पता है, कि इन सारे जो emotions हैं बाकी के, उनको हम पर हावी होने नहीं देना है, overpower होने नहीं देना है, और जो हमारा real nature है, happiness and love, उसका level बनाए रखना है, और खुल के जिन्दगी को जीना है, that's it. आज मैं एक अलगी level की positivity फिल कर रही हूँ, and I hope कि आप सब भी वही experience करें अपने day में, have a mind-blowing positive day, bye.